नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे कि वीडियो के अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। अगर जीवन में बहुत परेशानियां चल रही हैं, बहुत सारी दिक्कतें चल रही हैं, बहुत ज़्यादा परेशानियों ने आपको चारों तरफ से घेर रखा है, तो सोमवार को कुछ ऐसे आसान से उपाय होते हैं जिनको करने से जीवन में चल रही परेशानियों से हमें जल्द मुक्ति मिल जाती है। तो चलिए जान लेते हैं। आप किसी भी शुक्ल पक्ष के सोमवार से ये उपाय हर सोमवार को करना शुरू कर दें। सोमवार के दिन मंदिर में जाइए, जो भी आपके घर के आसपास शिव जी का मंदिर हो वहाँ पे आप चले जाइए और शिवलिंग पर शहद चढ़ा कर आइए। ऐसा करने से नौकरी हो या फिर कोई आपका व्यवसाय हो, किसी भी तरह की जुड़ी परेशानी क्यों ना आपके जीवन में चल रही हो, आपको उससे जल्द से जल्द छुटकारा मिल जाएगा। भगवान शिव को लाल चंदन और पीला चंदन बहुत ही ज़्यादा प्रिय है, तो आप या तो लाल या फिर पीले चंदन से उनका तिलक ज़रूर करें। चंदन का स्वभाव बहुत ही ठंडा माना गया है और भगवान शिव को चंदन का तिलक लगाने से घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। अगर धन संबंधित समस्या है तो वो धीरे-धीरे समाप्त होती चली जाएगी। तो आपको हर सोमवार को भगवान शिव को चंदन ज़रूर अर्पित करना चाहिए। भगवान शिव की पूजा करते समय अक्षत लीजिए, खड़े चावल जिसको बोलते हैं, टूटे चावल नहीं होने चाहिए। अक्षत एक मुट्ठी लीजिए और थोड़े से उसमें फूल रख लीजिए और आप शिवलिंग पर छोड़ दीजिए। ऐसा करने से भगवान शिव बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं और आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति कर देते हैं। मान्यता है कि जिस व्यक्ति की कुंडली में चंद्र दोष होता है, चंद्र दूषित होता है, इस प्रभाव को कम करने के लिए सोमवार के दिन चंदन का टीका और सफ़ेद कपड़े जरूर धारण करें। यानी खुद को चंदन का टीका लगाना है और सफ़ेद कपड़े आपको धारण करने हैं, तो इससे आपका चंद्र स्ट्रांग हो जाएगा, इससे आपका चंद्र मजबूत होता चला जाएगा। सोमवार के दिन भगवान शंकर को घी, शक्कर और गेहूं के आटे से बना कुछ भी आप भोग बनाइए और भगवान को अर्पित कर दें। इसके बाद उनकी आरती करें। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख, शांति और खुशहाली बनी रहती है। तो दोस्तों, अगर जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या, किसी भी प्रकार की परेशानी चल रही हो तो ये उपाय आप सोमवार को करना शुरू कर दें। आप देखेंगे कि आपके जीवन की हर परेशानी, हर कष्ट धीरे-धीरे छूमंतर होता चला जाएगा। बहुत आसान से उपाय हैं और आप करके देखिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे जय माता दी।